Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के टाइम पे बहुत सारे पेट्रोल पंप और बहुत सारे प्राइवेट टायर इन्फ्लेशन सेंटर में गाड़ियों के टायर में नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर के साथ साथ nitrogen को भी डाला जाता है और बहुत सारे लोग अपनी गाड़ियों के टायर में nitrogen को डलवाते भी है। लेकिन चूंकि अभी गर्मी का मौसम चल रहा है तो सवाल ये है कि क्या हमें गर्मी के मौसम में अपने बाइक या स्कूटर के टायर में nitrogen को डलवाना चाहिए कि नहीं डलवाना चाहिए। साथ ही इस वीडियो में आपको यह भी जानने को मिलेगा कि नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर और nitrogen के बीच में क्या डिफरेंस है, nitrogen से डालने से क्या क्या फायदा मिल जाता है। इसके अलावा अगर हमारी गाड़ी के टायर में पहले से नॉर्मल एयर डाला हुआ है तो क्या हमें उसके साथ nitrogen को मिक्स करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। साथ ही मैं आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आप अब गर्मी के टाइम पे अपने बाइक या स्कूटर में नॉर्मल एयर डाल रहे हो तो कितना एयर आपको डालना चाहिए और अगर आप nitrogen डलवा रहे हो तो आपको कितना हवा डलाना चाहिए। ये सब आपको आगे इस वीडियो में जानने को मिलेगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ कोर इंजीनियरिंग सेक्टर में Mechanical, Electrical, Electronics इंजीनियर्स के जॉब से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। अब देखो फ्रेंड्स, 2030 तक हाइब्रिड इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री में 10 मिलियन से भी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज होगी। सॉलिड वर्क्स यूजर्स के लिए 5 मिलियन से भी ज़्यादा जॉब और सेमी कंडक्टर इंडस्ट्री में 2 मिलियन से भी ज़्यादा जॉब्स होगी। फ्रेशर पास आउट के लिए अगर हम लोग एवरेज स्टार्टिंग सैलरी की बात कर ले तो सी एफ डी इंजीनियर्स के लिए होता है 6.7 lakh per annum, V L S I engineers के लिए 5 लाख पर एनम, F E A engineers के लिए 4 लाख पर इनम। लेकिन कोर इंजीनियरिंग सेक्टर में एक अच्छा जॉब पाने के लिए इंजीनियर्स में certain relevant industrial skill set होना चाहिए और इसी कमी को दूर करने के लिए और इंजीनियर्स में रिलेवेंट स्किल सेट डेवलप करने के लिए Unacademy mechanical, electrical, electronics engineers के लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट कोर्सेस लेकर आई है, जैसे कि fundamentals of mechanical engineering, fundamentals of electrical and electronics engineering, N X CAD और भी बहुत सारे कोर्सेज। और इन कोर्सेज को जो उन इंडस्ट्रियल एक्सपर्ट्स ने बनाया है जिन्हें खुद भी 15-20 साल का एक्सपीरियंस, और इन कोर्सेज में आपको बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सारी चीजों को बेहतर तरीके से सीखने को मिलेगा। अगर हम लोग प्राइस की बात कर ले तो जो बिगिनर कोर्सेज का प्राइस है 2000 रुपए, इंटरमीडिएट कोर्स जहां पे सारे टूल्स और स्पेशलाइजेशन इंक्लूडेड है इसका प्राइस है 7500 से लेकर 21,000 रुपए। एडवांस कोर्स जहां पे इंटर्नशिप असिस्टेंट भी प्रोवाइड की जाती है इसका प्राइस है 55,000 रुपए। साथ ही अगर आप मेरा कूपन कोड दानिश जीरो जीरो वन को यूज करते हो तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। साथ ही अनअकैडमी फिलहाल अभी Mechanical, Electrical, Electronic इंजीनियर्स के लिए टेस्ट भी लेकर आई है। Mechanical इंजीनियर्स के लिए टेस्ट है मेक 3.0 और Electrical Electronics इंजीनियर्स के लिए टेस्ट है एपिक 2.0। ये टेस्ट होने वाला 27 मार्च को दोपहर के 2 बजे। इस टेस्ट के लिए आप जरूर से एनरोल कर ले। साथ ही टॉप परफॉर्मेंस को एप्पल प्रोडक्ट, अमेजॉन वॉचर, साथ ही अनअकैडमी के एडवांस कोर्सेज पे स्कॉलरशिप भी मिलने वाली है। फ्रेंड्स, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है एक अच्छा करियर बनाने के लिए, तो आप इन कोर्सेज के लिए जरूर से एनरोल कर ले।
चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं। तो फ्रेंड्स, हम अपनी गाड़ियों में जो नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर डलाते हैं उस नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर में 78% nitrogen होता है, 21% oxygen होता है और बाकी का 1% water vapour, neon, argon, carbon dioxide और बाकी की गैसेस होती है। ये नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर का कॉम्पोजिशन होता है। लेकिन जो nitrogen हम अपनी गाड़ियों के Tyre में डलाते हैं, अगर वो nitrogen का हम प्योरेस्ट फॉर्म की बात कर ले तो प्योर फॉर्म में यहाँ पे किसी भी तरह की Water vapour, oxygen वगैरह प्रेजेंट नहीं होता है। ये एक तरह से ड्राई इनर्ट गैस होता है, ये एक सूखा गैस होता है, ये nitrogen होता है। अब फ्रेंड्स, अगर हम अपनी गाड़ियों के Tyre में nitrogen को डलवाते हैं तो उससे क्या-क्या फायदा मिलता है, मैं आपको एक एक करके बता देता हूं। नंबर वन पे है रिड्यूस्ड प्रेशर लॉस। देखिए, जब हम नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर को डलवाते हैं उस नॉर्मल एयर में चूंकि oxygen प्रेजेंट होता है और जो oxygen के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो छोटे होते हैं, जबकि nitrogen अगर डलवाते हैं तो nitrogen के जो मॉलिक्यूल्स है वो बड़े होते हैं। तो अंडर लोड ये हो जाता है कि जब लोड ज़्यादा पड़ता है तो चूंकि छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं oxygen का, इस वजह से क्या होता है कि उसका लीकेज होने लगता है और आप देखते हो कि कुछ समय बाद जो नॉर्मल एयर है वो हमारी गाड़ियों का जो Tyre है वहाँ से कम होने लगता है, गाड़ी का जो Tyre है उसके अंदर में हवा कम होने लगता है। लेकिन nitrogen के साथ ये केस नहीं है, क्योंकि इनके मॉलिक्यूल्स बड़े होते हैं तो यहाँ पे एयर का लीकेज बहुत ही ज़्यादा कम होता है, 60% तक कम होता है नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर का। तो एक फायदा हो जाएगा कि आपकी जो गाड़ी का Tyre है वो लंबे समय तक इन्फ्लेटेड रहेगा, उसके अंदर में जो एयर का प्रेशर है वो बना रहता है। चलिए, जो सेकंड पॉइंट है वो है एक्सपेंशन एंड बर्स्टिंग। मैं आपको बताना चाहूंगा कि खास करके गर्मी के टाइम पे आप सुनते हो कि बहुत सारी गाड़ियों के जो Tyre है वो फट जाते हैं, वो ओवर इन्फ्लेशन के वजह से होते हैं। Tyre में अगर एयर का प्रेशर ज़्यादा होता है तो वो उसकी वजह से होते हैं। लेकिन खास कर गर्मी के टाइम पे क्या होता है कि चूंकि एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो ज़्यादा होता है, मौसम गर्म होता है, तो गर्म मौसम में गर्म टेम्परेचर में ये हो जाता है कि जो गैसेस होती है उनका एक्सपेंशन होता है और यही केसेस में क्या हो जाता है कि नॉर्मल एयर का एक्सपेंशन हो जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको दो राय देना चाहूँगा। पहला राय तो ये है कि अगर गर्मी के दिन में अगर आप नॉर्मल एयर डलवाने वाले हो तो आपकी कंपनी ने आपकी गाड़ी का बाइक, स्कूटर या दूसरी कोई भी गाड़ी है, ठीक है, उसका जो Tyre का साइज है उस Tyre के अकॉर्डिंग जितना भी पी एस I हवा रिकमेंड किया है, मान लेते हैं कि आपके बाइक में जो पीछे का Tyre है वहां पे कंपनी कहती है कि 36 पी एस I आपको डलाना है, तो गर्मी के टाइम पे अगर आप नॉर्मल वाला डला रहे हो तो आप एक या दो पी एस I कम डलाओ, 34 या 35 डलाओ। लेकिन अगर आप nitrogen डला रहे हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, पीछे 36 कहा गया आप 36 डलवाओ, आगे का 22 कहा गया तो आप 22 डलाओ, जितना कंपनी रिकमेंड किया आप उतना डला सकते हो कि nitrogen में उस तरह का एक्सपेंशन नहीं होता है क्योंकि यहाँ पे मिलावट नहीं होती बाकी गैस उसका, तो यहाँ पे एक फायदा ये भी मिल जाता है। चलिए जो नंबर थ्री पॉइंट है वो है प्रिवेंट्स रस्टिंग। देखो फ्रेंड्स, बहुत बार बहुत केसेस में ये हो जाता है कि जो हमारी गाड़ियों का जो अलॉय Wheel वगैरह है या स्पोक Wheel है, कोई भी Wheel लगा हुआ है, तो उस Wheel में, उस रिम में अंदर से जंग लगने लगता है। जंग लगने का वजह होता है ये है कि जो हमारे नॉर्मल कंप्रेस्ड एयर गैसेस है वहां पे चूंकि Water vapour प्रेजेंट होता है, मॉइस्चर प्रेजेंट होता है, ह्यूमिडिटी होता है, जिसके वजह से हालांकि बहुत रेयर केसेस में होता है, लेकिन हो सकता है, चांसेस होता है कि जो रिम है वह अंदर से जंग लगने लगे। लेकिन इस तरह का चांसेस जो है वो हमारे जो nitrogen वाली अगर फील कराते हो आप तो वहाँ पे इस तरह का प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि nitrogen एक ड्राई गैस होता है, तो इससे भी आपको एक छुटकारा मिल जाएगा। एक और पॉइंट है वो है इकोनॉमी, यानी कि गाड़ियों का mileage. जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि nitrogen का लीकेज जो है वो बहुत ही कम होता है, बहुत ही धीरे धीरे वो निकलते हैं, और जबकि Normal Air का लीकेज ज़्यादा होता है वो ज़्यादा जल्दी जो Tyre में हवा को कम कर देते हैं। अब इस Tyre में जो हवा का इंपॉर्टेंस है वो हमारी गाड़ियों के mileage के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। आपने गौर किया होगा कि जब आपका कभी भी बाइक या स्कूटर का कोई भी एक Tyre पंक्चर हो जाता है तो आप जब खुद से उसे मूव करते हो, उस तरह से चलाते हुए जाते हो, तो आपको ज़्यादा ताकत लगाना पड़ता है। वहीं दूसरी तरफ अगर दोनों Tyre सही है, दोनों Tyre में हवा और तब आप मूव करके देखोगे तो आपको बिल्कुल बहुत ही कम ताकत लगाना पड़ता है। सेम engine के साथ भी हो जाता है। चूंकि Tyre के ऊपर में सारा लोड होता है तो engine को अगर Tyre में हवा कम हो तो ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ता है, ज़्यादा power भेजना पड़ता है उस गाड़ी को मूव कराने के लिए, ठीक है। और चूंकि Normal Air ज़्यादा जल्दी लीक होने लगता है, ज़्यादा जल्दी इन्फ्लेटेड हो जाता है, तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर अपॉर्चुनिटी है आपके आसपास, अगर nitrogen मिल रहा है तो आप nitrogen को जरूर से डला ले। यहाँ पे मैं ये भी क्लियर करना चाहूँगा कि बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि पहले से हम Normal Air डाले हुए तो क्या हम nitrogen को मिक्स करें कि नहीं करें। मैं आपको बताना चाहूँगा कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है, आप मिक्स कर सकते हो, क्योंकि nitrogen सभी जगह तो अवेलेबल नहीं होता है। हो सकता है कि कभी आपने nitrogen को डलाया पूरा, फिर Normal Air आपको डलाना पड़ेगा, तो आप मिक्स कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। और फाइनली गर्मी के दिनों की बात करें तो फ्रेंड्स कोई टेंशन वाली बात नहीं है। गर्मी के दिन में भी आप अपने बाइक या स्कूटर में अगर अवेलेबल है nitrogen तो बेफिक्र होकर nitrogen डला सकते हो। Nitrogen डलाने का फायदा ही है, नुकसान नहीं है, तो इस बात का आप ख्याल रखें। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.